पापा ने मेरी सरकारी जॉब वाले लड़के से यही सोच के शादी की थी कि उनकी बेटी बहुत खुश रहेगी। लेकिन आज कुछ अपोजिट हो रहा है, जो पापा की सोच से बिल्कुल अपोजिट है। मैं आगे आपको स्टोरी में बताते जाऊँगी। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, सैटरडे है तो मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है और मैं यहाँ पे रो भी रही हूँ क्योंकि जितने जितने आप गवर्नमेंट पोस्ट पे, हायर पोस्ट पे जाते हो, उतना उतना आपको फैमिली से को टाइम नहीं देने, टाइम देने का वो टाइम ही नहीं रहता, आपको इतना काम रहता है। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड है ना सुबह सुबह उठ के चाय बनाया, ब्रेड लाया, बेबी को बहुत प्यार दुलार कर रहे हैं, मुझे भी खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे एग बॉयल किया तो मैंने बोला मैं नहीं खाऊंगी एग, क्योंकि है ना अभी हमने, हमें पूजा करना था और सुबह सुबह उठ के एग कौन खाता है, तो ये जिम जाते तो एग खा खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बहुत तेज़ गुस्से में हूँ, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, जो मैं आपको आगे बताऊंगी कि मुझे क्यों बुरा लग रहा है। और अभी मैं डस्टिंग कर रही हूँ क्योंकि मेरी काम वाली आ गई है तो वो झाड़ू लगा रही है। आज मैंने डस्टिंग भी नहीं किया था, तो वो जैसे जैसे झाड़ू लगाते जाती है ना गाइस, मैं डेली वैसे वैसे डस्टिंग करते जाती हूँ। तो रोज़ रोज़ मैं हर सामान को डस्टिंग करती, घर साफ रहता। तो मेरे हस्बैंड चले गए थे ऑफिस के काम से और यहाँ पे मेरे लिए सरप्राइज़ भेजा, लोरियल का स्पा, सीरम, बॉडी लोशन और ये क्या है सनस्क्रीन, ऐसे ही कुछ कुछ सरप्राइज़ भेजती रहती है। तो मेरे हस्बैंड चार पाँच घंटे बाद ऑफिस के काम से वापस घर आए और अपना फेवरेट चीज़ मार्केट में लेने के लिए गए थे। तो मुझे बोल रहे थे कि आप नीचे मत आओ, बस ऊपर से है ना बाइक की चाबी और सब्जी वाला झोला है ना ऊपर से नीचे फेंक दो। तो अंश को बुला रहे थे कि अंश चल, अंश भी जाता उनके साथ, लेकिन अंश है ना बहुत ज़्यादा उदास था और यहाँ पे किट्टू भी उदास थी क्योंकि डैडू दिन भर घर पे नहीं थे। तो मेरे हस्बैंड का डिमेरिट क्या है कि मैंने सोचा वो चार पाँच घंटे के लिए बाहर गए होंगे तो खा कर आएंगे, लेकिन वो खा कर नहीं आए थे क्योंकि उनका यही डिमेरिट है कि अगर वो छुट्टी के दिन घर से बाहर जाते या ऐसे भी उनके ऑफिस में अगर पार्टी हो कुछ भी हो तो हमारे बिना और अंश के बिना कभी भी खाना नहीं खाते हैं अकेले। वो चार पाँच घंटे में वो सिक्सटी सेवेंटी किलोमीटर से वापस चले आए, लेकिन सुबह में जो घर से खा के गए थे वही खाया। तो तो मैंने बहुत गुस्सा किया कि आप खाना क्यों नहीं खाते हो, और यही मेरा भी है, मैं भी नहीं खाती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मेरे हस्बैंड नहीं खाए होंगे। तो बस मैंने अंश को खिला दिया, किट्टी को खिला दिया, अप, अपना खुद नहीं खाया था। तो यहाँ पे मैं चावल बना रही हूँ और ये मेरा हेल्प कराने के लिए किचन में घुस गए हैं। तो गाइस मैं यही बताना चाहती हूँ कि जैसे जैसे आप हायर पोस्ट पे जाओगे गवर्नमेंट जॉब में, अपनी बीवी को टाइम नहीं दे पाते हैं, बच्चे को टाइम नहीं दे पाते हैं, हमेशा ऑफ़िस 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 सुबह से रात तक ऑफ़िस का काम करना पड़ता है, क्योंकि उसमें बॉन्ड जब साइन करते हैं तो उसमें लिखा रहता है कि twenty four hours into seven आपको काम पर करना पड़ता है। इसीलिए मुझे दुख लगा। गाइस हम, मैं और मेरे बेटा यही चाहते हैं कि कम से कम छुट्टी के दिन तो हस्बैंड हमारे साथ रहे, कुछ टाइम स्पेंड करे। जैसे मेरा बेबी जब वो नहीं रहते हैं या ये नहीं रहते तो हम बहुत उदास हो जाते हैं, क्योंकि तीनों हम लोग मिलके बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं, हमारा इंटरटेन होता है। शादी के पहले मेरे पापा क्या सोचते थे कि पाँच बजे तक लड़का घर आ जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। लेकिन मेरे पापा बहुत ज़्यादा अभी भी इनके नेचर से खुश है, क्योंकि ये बहुत अच्छे हैं और मैं भी बहुत खुश हूँ। बस इसी बात का दुख है कि इनको छुट्टी के भी दिन ऑफ़िस जाना होता है।